Hello everyone, welcome back to Select IAS. दोस्तों, यहाँ पर हम UPSC के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपको सभी सब्जेक्ट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को डिस्कस किया जाएगा और टॉपिक वाइज डिस्कस किया जाएगा। आपको बताया जाएगा कौन से सब्जेक्ट के किस टॉपिक से किस प्रकार के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा रहे हैं। तो आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं Modern History के previous year questions. Modern history के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पर आपकी दो क्लासेस ऑलरेडी आ चुकी हैं। इसके अलावा आर्ट एंड कल्चर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हमने डिस्कस किए हैं। तो आपको इन सभी क्लासेस को भी देख लेना है। इनकी playlist UPSC previous year questions के नाम से इसी चैनल पर बना दी गई है, तो आप प्लेलिस्ट को ज़रूर फॉलो करें। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। 26 क्वेश्चन है आपके सामने। आंध्र प्रदेश में मदनपल्ली के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो आपको मदनपल्ली के संदर्भ में देखना है कि कौन सा कथन यहाँ पर सही है। सबसे पहला कथन है पिंगाली वेंकैया ने यहाँ भारतीय राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का डिजाइन किया। दूसरा कथन है पट्टाभी सीतारमैया ने यहाँ से आंध्र क्षेत्र में भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किया था। तीसरा कथन है रविंद्रनाथ टैगोर ने यहाँ राष्ट्रगान का बांग्ला से अंग्रेजी में अनुवाद किया था। और चौथा कथन है मैडम ब्लावत्स्की तथा कर्नल ओलकाट ने सबसे पहले यहाँ थियोसॉफिकल सोसाइटी का मुख्यालय स्थापित किया था। तो आपको बताना है कि आंध्र प्रदेश में मदनपल्ली के संदर्भ में कौन सा कथन यहाँ पर सही दिया गया है। तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर आपका ऑप्शन सी होगा। ऑप्शन सी रविंद्रनाथ टैगोर ने यहाँ राष्ट्रगान का बांग्ला से अंग्रेजी में अनुवाद किया था। तो ये आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। तो आप देख सकते हैं किस प्रकार से आपसे Modern History से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। 27 क्वेश्चन है आपके सामने। कैबिनेट मिशन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? 2015 के प्रीलिम्स में ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कैबिनेट मिशन के संदर्भ में। देखिए, सबसे पहला कथन है इसने एक संघीय सरकार के लिए सिफारिश की थी। दूसरा कथन है इसने भारतीय न्यायालयों की शक्तियों का विस्तार किया था। तीसरा कथन है इसने आईसीएस में और अधिक भारतीयों के लिए उपबंध किया। तो कौन सा कथन यहाँ पर सही दिया गया है आपको यहाँ पर बताना है। तो दोस्तों 27 का सही आंसर होगा ऑप्शन ए, केवल एक कथन ही यहाँ पर आपका सही दिया गया है। तो पहला कथन कहता है कि कैबिनेट मिशन ने एक संघीय सरकार के लिए सिफारिश की थी, तो ये कथन यहाँ पर आपका सही है, बाकी यहाँ पर गलत दिए गए हैं। 28 क्वेश्चन है आपका, सर स्टेफर्ड क्रिप्स की योजना में यह परिकल्पना थी कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद आपको बताना है कि कौन इस सेंटेंस को कौन यहाँ पर पूरा करेगा। तो ये क्वेश्चन आपसे 2016 के प्रीलिम्स में पूछा गया था सर स्टेफर्ड क्रिप्स की योजना के बारे में। सबसे पहला कथन है भारत को पूर्ण स्वतंत्रता प्रदान की जानी चाहिए।
दूसरा कथन है, स्वतंत्रता प्रदान करने से पहले भारत को दो भागों में विभाजित कर देना चाहिए। तीसरा कथन है, भारत को इस शर्त के साथ गणतंत्र बना देना चाहिए कि वह राष्ट्रमंडल में शामिल होगा। और चौथा कथन है, भारत को डोमिनियम स्टेटस दे देना चाहिए। तो चार कथन यहाँ पर आपको दिए गए हैं, सही आंसर आपको बताना है। 28 का सही आंसर ऑप्शन डी होगा। सर स्टेफोर्ड क्रिप्स यो, की योजना में यह परिकल्पना थी कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भारत को डोमिनियम स्टेटस दे देना चाहिए। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका सही होगा। 29 क्वेश्चन है आपका, क्रिप्स मिशन के प्रस्तावों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सबसे पहला कथन है, संविधान सभा में प्रांतीय विधानसभाओं और साथ ही भारतीय रियासतों द्वारा नामित सदस्य होंगे। दूसरा कथन है, नया संविधान स्वीकार करने के लिए जो भी प्रांत तैयार नहीं होगा उसे यह अधिकार होगा कि अपनी भावी स्थिति के बारे में ब्रिटेन के साथ अलग संधि पर हस्ताक्षर करे। तो कौन सा कथन यहाँ पर सही दिया गया है, ये चीज आपको बतानी है। देखिए 29 का सही आंसर है ऑप्शन बी, केवल दो कथन ही यहाँ पर आपका सही दिया गया है। तो दूसरा कथन आप देख सकते हैं क्रिप्स मिशन के प्रस्ताव के संदर्भ में। दूसरा कथन कहता है कि नया संविधान स्वीकार करने के लिए जो भी प्रांत तैयार नहीं होगा उसे यह अधिकार होगा कि अपनी भावी स्थिति के बारे में ब्रिटेन के साथ अलग संधि पर हस्ताक्षर करे। तो क्रिप्स मिशन में यह आपका प्रस्ताव था। तो 29 का सही आंसर यहाँ पर आपका ऑप्शन बी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 30 क्वेश्चन है आपके सामने रॉलेट एक्ट के बारे में, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रॉलेट एक्ट का लक्ष्य क्या था, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है, 2012 का क्वेश्चन है। सबसे पहला कथन है युद्ध प्रयासों को अनिवार्य आर्थिक समर्थन प्रदान करना। दूसरा कथन है बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाना और मुकदमों की सुनवाई संक्षिप्त प्रक्रिया द्वारा करना। तीसरा कथन है खिलाफत आंदोलन का दमन करना। चौथा कथन है प्रेस स्वतंत्रता पर प्रतिबंध लगाना। आपको बताना है रोलेट एक्ट का लक्ष्य आखिर क्या था। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा आपका option B. Option B Rowlatt Act का लक्ष्य था बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाना और मुकदमों की सुनवाई संक्षिप्त प्रक्रिया के द्वारा करना। थर्टी वन क्वेश्चन है आपका, रॉलेट सत्याग्रह के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है। 2015 के प्रीलिम्स में ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। सबसे पहला कथन है रॉलेट अधिनियम सेडिशन कमेटी की सिफारिश पर आधारित था। दूसरा कथन है रॉलेट सत्याग्रह में गांधी जी ने होम रूल लीग का उपयोग करने का प्रयास किया। तीसरा कथन है साइमन कमीशन के आगमन के विरुद्ध हुए प्रदर्शन रोलेट सत्याग्रह के साथ साथ हुए थे। तो कौन सा कथन यहाँ पर सही है? केवल एक, केवल एक और दो, केवल दो और तीन या एक दो तीन। आपको बताना है कि कौन सा यहाँ पर सही है। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, केवल एक और दो कथन ही आपका यहाँ पर सही दिया गया है।
रोलेट सत्याग्रह के संदर्भ में। देखिए, रोलेट सत्याग्रह के संदर्भ में रोलेट अधिनियम सेडिशन कमेटी की सिफारिश पर आधारित था, ये कथन आपका सही है। और दूसरा कथन है कि रोलेट सत्याग्रह में गांधी जी ने होम रूल लीग का उपयोग करने का प्रयास किया था, ये कथन भी यहाँ पर आपका सही दिया गया है। चलिए बढ़ते हैं आगे। थर्टी टू क्वेश्चन है आपका, सन 1893 में सर विलियम वेडरबर्न तथा डब्ल्यू एस कौन ने आ, किस उद्देश्य से इंडियन पार्लियामेंट्री कमेटी की स्थापना की थी? 2011 का ये प्रश्न है। सबसे पहला कथन है, भारत में राजनैतिक सुधारों हेतु हाउस ऑफ कॉमन्स में आंदोलन करने के लिए। दूसरा कथन है, भारतीयों के साम्राज्यिक न्यायपालिका में प्रवेश हेतु अभियान करने के लिए। तीसरा कथन है, भारतीय स्वतंत्रता पर ब्रिटिश संसद में चर्चा सुगम करने के लिए। और चौथा कथन है, ब्रिटिश संसद ने विख्यात भारतीयों के प्रवेश हेतु आंदोलन करने के लिए। आपको बताना है कि सन अठारह सौ तिरानवे में सर विलियम वेडरबर्न तथा डब्ल्यू एस कॉन ने किस उद्देश्य से इंडियन पार्लियामेंट्री कमेटी की स्थापना की थी। तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर ऑप्शन डी होगा। ब्रिटिश संसद में विख्यात भारतीयों के प्रवेश हेतु आंदोलन करने के लिए इंडियन पार्लियामेंट्री कमेटी की स्थापना की गई थी। थर्टी थ्री क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर दिया गया है, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के संदर्भ में उषा मेहता की ख्याति किस चीज को लेकर है? तो 2011 का ये प्रश्न है। तो सबसे पहला यहाँ पर कथन है, भारत छोड़ो आंदोलन की वेला में गुप्त कांग्रेस रेडियो चलाने हेतु है। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में सहभागिता हेतु है। या तीसरा, आजाद हिंद फौज की एक टुकड़ी का नेतृत्व करने के लिए ये प्रसिद्ध है। चौथा है, नेहरू की अंतरिम सरकार के गठन में सहायक भूमिका निभाने हेतु ये प्रसिद्ध है। तो आपको पता होना चाहिए कि उषा मेहता किस चीज के लिए भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में प्रसिद्ध थी। इसका सही आंसर होगा आपका, देखिए थर्टी थ्री का सही आंसर ऑप्शन ए है, भारत छोड़ो आंदोलन की वेला में गुप्त कांग्रेस रेडियो चलाने हेतु उषा मेहता प्रसिद्ध है। तो थर्टी थ्री का आपका सही आंसर ऑप्शन ए है। चलिए आगे बढ़ते हैं। थर्टी फोर क्वेश्चन आपके सामने है, दी मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड प्रस्ताव 2016 से संबंधित था। सबसे पहले सामाजिक सुधार, शैक्षिक सुधार, पुलिस प्रशासन में सुधार या संवैधानिक सुधार। तो फ्रेंड्स, इसका आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी। थर्टी फोर का सही आंसर ऑप्शन डी है, संवैधानिक सुधार। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड प्रस्ताव 2016 यह आपका संवैधानिक सुधार से संबंधित था। थर्टी फाइव क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सबसे पहला कथन है, 1919 के मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधारों में 21 वर्ष से अधिक आयु की सभी महिलाओं के लिए मताधिकार की संस्तुति की गई थी। दूसरा कथन है, 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में विधानमंडल में महिलाओं के लिए आरक्षित स्थानों का प्रावधान किया गया था। तो उपयुक्त में से कौन से कथन सही है यह आपको यहाँ पर बताना है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी होगा। तो केवल दो कथन ही आपका यहाँ पर सही दिया गया है। देखिए, यहाँ पर आपको बताया है कि 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में विधानमंडल में महिलाओं के लिए आरक्षित स्थानों का प्रावधान किया गया था। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन दो ही सही कथन है। 36 क्वेश्चन आपके सामने है। 1905 में लॉर्ड कर्जन द्वारा किया गया बंगाल का विभाजन कब तक बना रहा? 2014 के प्रीलिम्स में ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। सबसे पहला कथन है प्रथम विश्व युद्ध तक, जिसमें अंग्रेजों को भारतीय सैनिकों की आवश्यकता पड़ी और विभाजन समाप्त किया गया। दूसरा कथन है सम्राट जॉर्ज पंचम द्वारा दिल्ली में 1911 के शाही दरबार में कर्जन के अधिनियम को निराकृत किया जाने तक। तीसरा कथन है महात्मा गांधी द्वारा अपना सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ करने तक। और चौथा कथन दिया गया है भारत के उन्नीस सौ सैंतालीस में हुए विभाजन तक, जब पूर्वी बंगाल पूर्वी पाकिस्तान बन गया। तो आपको बताना है कि बंगाल का विभाजन कब तक बना रहा। 36 का सही आंसर ऑप्शन बी होगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 1905 में लॉर्ड कर्जन द्वारा किया गया बंगाल का विभाजन सम्राट जॉर्ज पंचम द्वारा दिल्ली में 1911 के शाही दरबार में कर्जन के अधिनियम को निराकृत किया जाने तक बना रहा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के कारण भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन हुआ जिसके परिणाम स्वरूप नरम दल और गरम दल का उद्भव हुआ? ये 2015 के UPSC प्रीलिम्स का क्वेश्चन है। आपको बताना है किस आंदोलन के परिणाम स्वरूप कांग्रेस का विभाजन हुआ था। सबसे पहला कथन है स्वदेशी आंदोलन, दूसरा कथन है भारत छोड़ो आंदोलन, तीसरा कथन है असहयोग आंदोलन और चौथा कथन है सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो कौन सा आंसर यहाँ पर सही होगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, स्वदेशी आंदोलन। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको याद रखना है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन स्वदेशी आंदोलन के परिणाम स्वरूप हुआ था और कांग्रेस आपकी नरम दल और गरम दल में बट गई थी। थर्टी एट क्वेश्चन है आपका, वर्ष 1907 में सूरत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विभाजन का कारण क्या था? 2016 का यह आपका क्वेश्चन है। सबसे पहला कथन है लॉर्ड मिंटो द्वारा भारतीय राजनीति में सांप्रदायिकता का प्रवेश करना कराना। दूसरा कथन है अंग्रेजी सरकार के साथ नरमपंथियों की वार्ता करने की क्षमता के बारे में चरमपंथियों में विश्वास का अभाव होना। तीसरा कथन है मुस्लिम लीग की स्थापना होना। और चौथा कथन है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष निर्वाचित हो सकने में अरविंद घोष की असमर्थता। तो कौन सा यहाँ पर सही होगा, इस चीज को आपको ध्यान से देखना है। देखिए तो आपसे पूछा गया था कि वर्ष 1907 में सूरत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विभाजन का मुख्य कारण क्या था। सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, अंग्रेजी सरकार के साथ नरमपंथियों की वार्ता करने की क्षमता के बारे में चरमपंथियों में विश्वास का अभाव होना इसका सही आंसर होगा। 39 क्वेश्चन है आपके सामने, स्वदेशी और बहिष्कार पहली बार किस घटना के दौरान संघर्ष की विधि के रूप में अपनाए गए थे? 2016 का यह क्वेश्चन है। तो आप देख सकते हैं चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। इसका सही आंसर ऑप्शन ए होगा, बंगाल विभाजन के विरुद्ध आंदोलन। तो स्वदेशी और बहिष्कार पहली बार बंगाल विभाजन के विरुद्ध आंदोलन के दौरान संघर्ष की विधि के रूप में अपनाए गए थे। 40 क्वेश्चन है आपके सामने, स्वदेशी आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सबसे पहला कथन है, इसने देसी शिल्पकारों के कौशल तथा उद्योगों को पुनर्जीवित करने में योगदान दिया। दूसरा कथन है, स्वदेशी आंदोलन के एक अवयव के रूप में राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना हुई थी। तो इसका सही आंसर क्या होगा ये आपको यहाँ पर बताना है। देखिए तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर यहाँ पर है आपका ऑप्शन सी, एक और दो, दो दोनों यहाँ पर आपका सही कथन दिया गया है। देखिए एक बार फिर से देखिए, स्वदेशी आंदोलन के संदर्भ में इसने देसी शिल्पकारों के कौशल और उद्योगों को पुनर्जीवित करने में योगदान किया था और स्वदेशी आंदोलन के एक अवयव के रूप में राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना हुई थी। 41 क्वेश्चन है आपके सामने, 1919 के भारत शासन अधिनियम की निम्न में से कौन सी प्रमुख विशेषता है? सबसे पहला कथन है प्रांतों की कार्यकारिणी सरकार में द्वैत शासन की व्यवस्था। दूसरा कथन है मुसलमानों के लिए पृथक सांप्रदायिक निर्वाचक मंडलों की व्यवस्था। तीसरा कथन है केंद्र द्वारा प्रांतों को विधायी शक्ति का हस्तांतरण। तो कौन सा सही आंसर है ये आपको बताना है। इसका सही आंसर ऑप्शन सी होगा, केवल एक और तीन ही यहाँ पर आपका सही कथन दिया गया है। देखिए 1919 के भारत शासन अधिनियम की क्या विशेषता है? तो सबसे पहले प्रांतों की कार्यकारिणी सरकार में द्वैत शासन की व्यवस्था और तीसरा केंद्र द्वारा प्रांतों को विधायी शक्ति का हस्तांतरण। तो ये यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। 42 क्वेश्चन है आपके सामने, बंगाल के तेभागा किसान आंदोलन की क्या मांग थी? तो ये आपसे पूछा गया था 2013 के प्रीलिम्स में। 42 का सही आंसर यहाँ पर आपका ऑप्शन ए होगा। ऑप्शन ए कहता है जमींदारों की हिस्सेदारी को फसल के आधे भाग से कम करके एक तिहाई करना। तो बंगाल के तेभागा आंदोलन की क्या मांग थी? इसकी मांग थी जमींदारों की हिस्सेदारी को फसल के आधे भाग से कम करके एक तिहाई करना। 43 क्वेश्चन है आपका, 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के संबंध में कौन सी एक टिप्पणी सत्य नहीं है? तो ये चीज आपको बतानी है। सबसे पहला कथन है यहाँ पर यह यह आंदोलन अहिंसक था। दूसरा है उसका नेतृत्व महात्मा गांधी ने किया था। तीसरा है यह आंदोलन स्वतः प्रवर्तित था। और चौथा कथन है इसने सामान्य श्रमिक वर्ग को आकर्षित नहीं किया था। 43 का सही आंसर होगा ऑप्शन बी। तो आपको यहाँ पर जो सत्य नहीं है उस टिप्पणी को यहाँ पर पहचानना था, तो बी यहाँ पर आपका सही है कि उसका नेतृत्व महात्मा गांधी ने किया था, ये आपका यहाँ पर गलत कथन दिया गया है। 44 क्वेश्चन है आपके सामने, भारतीय इतिहास में 8 अगस्त 1942 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? 2021 के प्रीलिम्स में ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। सबसे पहला कथन है एआईसीसी द्वारा भारत छोड़ो प्रस्ताव अंगीकार किया गया। दूसरा कथन है वायसराय की कार्यपालिका परिषद का विस्तार अधिक संख्या में भारतीयों को सम्मिलित करने के लिए किया गया। तीसरा कथन है सात प्रांतों में कांग्रेस मंत्रिमंडलों ने त्यागपत्र दिया। और चौथा कथन है क्रिप्स ने प्रस्ताव रखा कि द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त होते ही संपूर्ण डोमिनियन स्टेटस वाले भारतीय संघ की स्थापना की जाएगी। तो 44 का सही आंसर ऑप्शन ए होगा। भारतीय इतिहास में 8 अगस्त 1942 के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो आपका ये कथन यहाँ पर सही है कि एआईसीसी द्वारा भारत छोड़ो प्रस्ताव अंगीकार किया गया था। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पर सही होगा। 45 क्वेश्चन आपके सामने है। देखिए, खेड़ा के किसानों के पक्ष में महात्मा गांधी के सत्याग्रह संगठित करने का क्या कारण था? सबसे पहला, अकाल पड़ने के बावजूद प्रशासन ने भू राजस्व की उगाही स्थगित नहीं की थी। दूसरा, प्रशासन का यह प्रस्ताव था कि गुजरात में स्थायी बंदोबस्त लागू कर दिया जाए। तो कौन सा कथन यहाँ पर सही दिया गया है? 45 का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए, केवल एक कथन ही यहाँ पर आपका सही है। सबसे पहला कथन यहाँ पर है कि अकाल पड़ने के बावजूद प्रशासन ने भू राजस्व की उगाही स्थगित नहीं की थी। तो खेड़ा के किसानों के पक्ष में महात्मा गांधी के सत्याग्रह संगठित करने का क्या कारण था? सबसे पहला ही आपका यहाँ पर सही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। 46 क्वेश्चन है आपके सामने। महात्मा गांधी ने कहा था कि उनकी कुछ सबसे गहन धारणाएं on to this last unto this last नामक पुस्तक में प्रतिबिंबित होती है और इस पुस्तक ने उनके जीवन को बदल डाला। इस पुस्तक का वह संदेश क्या था जिसने महात्मा गांधी को बदल डाला? तो ये आपको यहाँ पर बताना है। सबसे पहला कथन दिया गया है, सुशिक्षित व्यक्ति का यह नैतिक दायित्व है कि वह शोषित तथा निर्धनों का उत्थान करे। दूसरा कथन है, व्यक्ति का कल्याण सबके कल्याण में निहित है। तीसरा कथन है, उच्च जीवन के लिए ब्रह्मचर्य तथा आध्यात्मिक चिंतन अनिवार्य है। चौथा कथन है, इस संदर्भ में सभी उपयुक्त कै, ई और ब, यानी कि सभी कथन यहाँ पर सही दिए गए हैं। तो आपको बताना है 46 का सही आंसर क्या होगा। देखिए फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी। 46 का सही आंसर ऑप्शन बी दिया गया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है कि व्यक्ति का कल्याण सबके कल्याण में निहित है। तो वह कौन सा संदेश था इस पुस्तक का? अनटू दिस लास्ट बुक पुस्तक का कौन सा संदेश था जिसने महात्मा गांधी को बदल बदल डाला? तो यह था आपका कि व्यक्ति का कल्याण सबके कल्याण में निहित है।
47 क्वेश्चन है आपका, स्वतंत्रता संग्राम के समय लिखी गई सखाराम गणेश देवस्कर की पुस्तक देसेर कथा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सबसे पहला कथन है, इस पुस्तक ने औपनिवेशिक राज्य द्वारा मस्तिष्क की सम्मोहक विजय के विरोध में चेतावनी दी। दूसरा कथन है, इस पुस्तक ने स्वदेशी नुक्कड़ नाटकों तथा लोक गीतों को प्रेरित किया। तीसरा कथन है, देवस्कर द्वारा देश शब्द का प्रयोग बंगाल क्षेत्र के विशिष्ट संदर्भ में किया गया था। तो कौन सा कथन यहाँ पर सही दिया गया है? इसका सही आंसर ऑप्शन ए होगा, केवल एक और दो कथन यहाँ पर आपका सही है। तो स्वतंत्रता संग्राम के समय लिखी गई सखाराम गणेश देवस्कर की पुस्तक देसेर कथा के संदर्भ में देखिए, इस पुस्तक ने औपनिवेशिक राज्य द्वारा मस्तिष्क की सम्मोहक विजय के विरोध में चेतावनी दी थी और इस पुस्तक ने स्वदेशी नुक्कड़ नाटकों तथा लोकगीतों से प्रेरित किया था। चलिए आगे देखते हैं। 48 क्वेश्चन है आपका, इनमें से कौन अंग्रेजी में अनुदित प्राचीन भारतीय धार्मिक गीति काव्य सॉन्ग्स फ्रॉम प्रिजन से संबंधित है? बाल गंगाधर तिलक, नेहरू, गांधी जी या सरोजनी नायडू? 48 का सही आंसर ऑप्शन सी होगा, मोहनदास करमचंद गांधी। तो सॉन्ग्स फ्रॉम प्रिजन से कौन संबंधित है यहाँ पर? आपके मोहनदास करमचंद गांधी संबंधित हैं। 49 क्वेश्चन है, 1932 में महात्मा गांधी ने मरण पर्यंत उपवास प्रधानतः इसलिए किया। सबसे पहला कथन, गोलमेज सभा भारतीय राजनीतिक आकांक्षाओं को संतुष्ट करने में असफल रही थी। कांग्रेस और मुस्लिम लीग में मत विभिन्नता थी। तीसरा कथन है, रैमजे मैकडोनाल्ड ने सांप्रदायिक अधिनिर्णय यानी कि कम्युनल अवार्ड की घोषणा की थी। और चौथा कथन है, उपयुक्त में से कथनों में से कोई भी सही नहीं है। तो आपको बताना है कि 49 का सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर है यहाँ पर ऑप्शन सी, 1932 में महात्मा गांधी ने मरण पर्यंत उपवास प्रधानतः इसलिए किया क्योंकि रैमजे मैकडोनाल्ड ने सांप्रदायिक अधिनिर्णय कम्युनल अवार्ड की घोषणा की थी। पचासवां क्वेश्चन है आपके सामने, भारत छोड़ो आंदोलन किसकी प्रतिक्रिया में प्रारंभ किया गया था? कैबिनेट मिशन योजना, क्रिप्स प्रस्ताव, साइमन कमीशन रिपोर्ट या वेवेल योजना? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, क्रिप्स प्रस्ताव। आपको याद रखना है, भारत छोड़ो आंदोलन क्रिप्स प्रस्ताव की प्रतिक्रिया में प्रारंभ किया गया था। 2013 के प्रीलिम्स का ये क्वेश्चन है। तो आज की वीडियो में आपका मॉडर्न हिस्ट्री के टोटल 50 क्वेश्चंस यहाँ पर अच्छे से कवर हो जाते हैं। 50 क्वेश्चंस हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिए हैं। आपको बाकी की वीडियोस को भी जरूर देख लेना है और सभी सब्जेक्ट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा, तो आपको कंटिन्यू क्लासेस को देखना है। इसके अलावा और भी काफ़ी सारी क्लासेस आपकी आ रही हैं, तो आप उन्हें भी ज़रूर देखें। सभी क्लासेस की प्लेलिस्ट यहाँ पर बना दी गई है, तो आप इसी चैनल पर प्लेलिस्ट को जाकर तो आप प्लेलिस्ट को जाकर भी एक बार ज़रूर देख ले। आज की वीडियो में इतना ही, इसे हम कंटिन्यू करेंगे। अभी आपका क्वेश्चंस यहाँ पर बचा हुआ है तो इसे हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। Thank you so much friends for watching the class. Keep watching, please like, share and subscribe. Thank you.